गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम सिविक्स का chapter three what is government मतलब सरकार क्या है के बारे में पढ़ेंगे। गवर्नमेंट गवर्नमेंट का मतलब होता है as a group of people जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव होते हैं और जो हमें रूल करते हैं, उसे गवर्नमेंट कहा जाता है। Government is what is the need of the government? Government is need, needed to make decision to get things done. The government take decision on various matters. सरकार जो होती है उसकी हर एक कंट्री को ज़रूरत होती है क्योंकि उसे कई तरह के डिसीजंस लेने होते हैं और कई तरह के काम करने होते हैं। ये निर्णय कई विषयों से संबंधित हो सकते हैं। जैसे कि कहाँ पर रोड बनानी है, कहाँ पर स्कूल्स बनाने हैं और भी बहुत सारी चीज़ें, किन चीज़ों के दाम घटाने हैं। ये पूरी कंप्लीट इन सब चीज़ों की और इन चीज़ों को समय पर कंप्लीट किया जा सके। ये सब इलेक्ट्रिसिटी की सप्लाई कैसे इंक्रीज की जाए और गवर्नमेंट ये सब इन सब कामों को देखती है और इनके बारे में डिसीजंस लेती है। जैसे रेलवे लाइन कहाँ पर बनाई जाए, डाकघर कहाँ पर बनाया जाए, ये सब निर्णय सरकार द्वारा लिए जाते हैं। और इससे अलग भी सरकार का काम होता है, देश की जो बाउंड्रीज़ होती हैं, उनको प्रोटेक्ट करती है और साथ ही साथ अदर कंट्रीज़ जो होती हैं, उनके साथ परफेक्ट और पीसफुल रिलेशन मेंटेन करती है। गवर्नमेंट की ये रेस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि देश का कोई भी व्यक्ति बिना खाना खाए ना सोए मतलब उसके पास प्रॉपर फ़ूड हो, प्रॉपर हेल्थ फैसिलिटीज़ हों और जहाँ पर हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं होती हैं, वहाँ पर गवर्नमेंट ऐसे प्रोग्राम एनकरेज करती है कि जिससे हेल्थ फैसिलिटीज़ मिल सके और लोग उन फैसिलिटीज़ तक पहुँच पाएँ।
सरकार इस तरह के प्रोग्राम भी ऑर्गेनाइज करती है जिससे कि पुअर पीपल को हेल्प मिल सके। जैसे और यदि कोई नेचुरल डिजास्टर भी आता है, जैसे सुनामी, अर्थक्वेक, तो गवर्नमेंट वहाँ पर हेल्प प्रोवाइड करती है। और यदि कहीं पर डिस्प्यूट है या क्राइम किया है तो ऐसे लोगों को कोर्ट में भी भेज सकती है, क्योंकि जो कोर्ट है वह भी गवर्नमेंट का ही एक पार्ट है। अब क्वेश्चन ये उठता है कि जो गवर्नमेंट है वह अपना काम कैसे करती है या ये नेसेसरी क्यों है? तो उसके लिए सरकार को कुछ रूल्स बनाने पड़ते हैं जो कि सभी पर अप्लाई किए जाते हैं और सभी को वो रूल्स फॉलो करने पड़ते हैं। एग्ज़ाम्पल के तौर पर यदि कोई रिसोर्स है तो उसे कंट्रोल करने के लिए कुछ रूल्स बनाने पड़ेंगे जिससे कि यहाँ पर रहने वाले जो लोग हैं वो सेफ़ फील करें। इसलिए कंट्री को प्रोटेक्ट करने के लिए भी कुछ रूल बनाने पड़ते रूल्स बनाने पड़ते हैं। और ये सब काम जो गवर्नमेंट है वो सब लोगों के बिहाफ पर ही करती है। लीडरशिप को एक्सरसाइज करती है और डिसीज़न लेती है और इन डिसीजंस को इम्प्लीमेंट भी करती है जो यहाँ पर लोग रह रहे हैं। अब नेक्स्ट आता है लेवल्स ऑफ गवर्नमेंट। सरकार अलग अलग स्तरों पर काम करती है, जैसे लोकल लेवल। अब लोकल लेवल में भी दो चीज़ें आती हैं, एक डिस्ट्रिक्ट लेवल आता है, एक विलेज लेवल आता है। सेकंड स्टेट लेवल और थर्ड सेंट्रल लेवल और नेशनल, इसको नेशनल लेवल भी कहा जाता है। तो सबसे पहले हम सेंट्रल लेवल की बात कर लेते हैं। This is the top most level of government. The central government looks after topics of natural interest, national interest. The prime minister is the head of the central government. The central government operates from the national capital New Delhi. तो जो हमारी नेशनल गवर्नमेंट होती है वो पूरी कंट्री से रिलेटेड होती है और वहाँ वहाँ उसको सेंट्रल गवर्नमेंट को ऑपरेट किया जाता है न्यू दिल्ली से, क्योंकि न्यू दिल्ली जो है वो हमारे देश की राजधानी है। नंबर टू आता है state level. State level, different state have their own level of government. The state government is headed by the chief minister of the state. The state government looks after the state subjects. मतलब स्टेट लेवल ये पूरे स्टेट्स को कवर करती है। स्टेट जैसे कि हमारा यूपी, हरियाणा, आसाम, ये सब स्टेट्स हैं और यहाँ पर अपनी गवर्नमेंट होती है। नेक्स्ट आता है लोकल गवर्नमेंट। अब लोकल गवर्नमेंट दो स्तरों पर काम करती है, डिस्ट्रिक्ट लेवल। डिस्ट्रिक्ट लेवल से मतलब जैसे नगर लेवल, शहर, शहरों के लेवल पे, और सेकंड है विलेज लेवल जो कि गांव के स्तर पर। अब नेक्स्ट आता है laws and the government. Government द्वारा बनाए गए नियम। जो गवर्नमेंट है वह लॉज बनाती है और कंट्री में रहने वाले जितने भी सिटीजन्स हैं उन सबको ये लॉज फॉलो करने पड़ते हैं। लॉज फॉलो करने पर गवर्नमेंट अच्छे से फंक्शन कर पाती है, क्योंकि यदि लोग जो कंट्री में रहने वाले सिटीजन्स हैं वो लॉ फॉलो नहीं करेंगे तो सरकार को काम करने में परेशानी आएंगी। और इसके लिए सरकार कुछ रूल्स बनाती है कि यदि लोग लॉ को फॉलो नहीं करेंगे तो उनको जेल हो सकती है या फिर कुछ पैसे फ़ाइन भरने पड़ सकते हैं। तो गवर्नमेंट ऐसी डिसीजन मेकिंग पावर अपने पास रखती है। गवर्नमेंट के पास ये पावर होती है कि इन डिसीजंस को एनफोर्स कर सके। जैसे एक एग्जांपल ले लेते हैं कि यदि गवर्नमेंट ने ये रूल निकाला है कि कोई मोटर व्हीकल को बिना लाइसेंस के ड्राइव नहीं करेगा, तो जब कोई भी व्यक्ति बिना लाइसेंस के ड्राइव करता हुआ मिल जाता है तो या तो उसे जेल हो सकती है या फिर उसे फ़ाइन भरना पड़ सकता है।
अब यदि ये लॉज नहीं होंगे तो गवर्नमेंट अच्छे से वर्क नहीं कर पाएगी। जैसे कि गवर्नमेंट के पास पावर होती है डिसीजन मेकिंग की, वैसे ही लोगों के पास भी पावर होती है कि यदि उनको लगता है कि यहाँ पर लॉज फॉलो नहीं किए जा रहे हैं तो वे कोर्ट में भी जा सकते हैं। अब इसके लिए एक एग्जांपल ले सकते हैं, जैसे किसी इंसान के पास साथ यदि भेदभाव हो रहा है कास्ट या रिलीजन के आधार पर, या फिर रिलीजन के आधार पर उसे जॉब नहीं मिल रही है, तो वह कोर्ट में जा सकता है। तो तब कोर्ट डिसीजन लेती है लॉज को फॉलो कराने का। अब नेक्स्ट आता है टाइप्स ऑफ गवर्नमेंट। जो गवर्नमेंट है वो दो प्रकार की होती है, एक डेमोक्रेसी और दूसरी होती है मोनार्की। अब गवर्नमेंट को ये पावर कौन देता है कि गवर्नमेंट डिसीजन ले या लॉज को एनफोर्स करे। अब यहाँ पर हम दोनों टाइप्स की गवर्नमेंट के बारे में बात करेंगे कि डेमोक्रेसी में पावर किसके पास होती है और मोनार्की में पावर किसके पास होती है। सब पहले हम डेमोक्रेसी की बात कर लेते हैं। डेमोक्रेसी में पावर कॉमन पीपल के थ्रू दी जाती है, तो हम लोग ही जो गवर्नमेंट को पावर देते हैं, जैसे कि इंडिया एक डेमोक्रेटिक कंट्री है, यहाँ पर जितने भी सिटीजन्स हैं अपने अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं। डेमोक्रेसी में इलेक्शंस होते हैं, सिटीजन्स अपने पर्टिकुलर पर्सन को वोट देते हैं और फिर उन्हें इलेक्ट कराते हैं। उसके बाद जो भी रिप्रेजेंटेटिव सिलेक्ट होते हैं वे एक गवर्नमेंट बनाते हैं। डेमोक्रेसी में जिसकी भी गवर्नमेंट बनती है, जिनको भी पावर मिली है, उनको अपने एक्शन को एक्सप्लेन करना पड़ता है और डिफेंड करना पड़ता है। लोगों के सामने उन्हें ये बताना पड़ता है कि यह डिसीजन क्यों लिया गया है, उसके रीजंस भी बताने पड़ते हैं। मतलब कि डेमोक्रेसी में जो गवर्नमेंट होती है वो लोगों के सामने आंसरेबल होती है। सेकंड आता है मोनार्की। टू टाइप्स बताए ना मैंने गवर्नमेंट के, एक डेमोक्रेसी और एक मोनार्की।
हिंदी में डेमोक्रेसी को प्रजातंत्र कहते हैं और मोनार्की को राजतंत्र। मोनार्की में बिल्कुल डेमोक्रेसी से बिल्कुल डिफरेंट है। मोनार्की में एक किंग या क्वीन होते हैं, उनके पास पावर होती है जो डिसीजन को बनाते हैं और गवर्नमेंट को रन करते हैं। जो ये किंग या क्वीन होते हैं, इनके पास लोगों का अपना एक ग्रुप होता है जिनके साथ ये मैटर को डिस्कस करते हैं, बट फाइनल डिसीजन किंग के हाथ में ही होता है। डेमोक्रेसी में क्या होता है, जो गवर्नमेंट है वह आंसरेबल है कि कोई भी पॉलिसी क्यों बनाई जा रही है, लेकिन मोनार्की में ऐसा नहीं होता है। जो किंग है उसको एक्सप्लेन नहीं करना पड़ता कि उस अपने एक्शंस और अपने डिसीजंस को। तो जो मोनार्की होती है उसमें राजा या रानी उन्हीं का राज चलता है, वही डिसीजन लेते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक दिखाया गया है कोई ये किंग, तो अगर इन, इन्होंने कोई डिसीजन लिया है तो यही उसको करेंगे। डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट, जो इंडिया है वह एक डेमोक्रेसी कंट्री है, डेमोक्रेटिक कंट्री है और डेमोक्रेसी के अचीवमेंट के लिए लोगों ने बहुत ही स्ट्रगल किया है, तभी ये हमें मिली है। वर्ल्ड में बहुत सारे लोगों ने स्ट्रगल किया है डेमोक्रेसी को पाने के लिए। डेमोक्रेसी का एक मेन फीचर होता है कि यहाँ पर जो लोग होते हैं वे अपने लीडर को इलेक्ट करते हैं और डेमोक्रेसी में जो रूल है वह लोगों का ही है, क्योंकि इनडायरेक्ट तरीके से लोग ही जो गवर्नमेंट है उसको रूल करते हैं और डायरेक्ट तरीके से वे अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुनते हैं जो जो फिर इनके लिए डिसीजंस बनाते हैं। यहाँ पर लोग रूल्स को बनाने में पार्टिसिपेट करते हैं। इसमें लोग डायरेक्ट पार्टिसिपेट नहीं करते हैं, लेकिन उनके जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं उनको इलेक्शन प्रोसेस से जिनको वो इलेक्शन प्रोसेस से चुनते हैं और जो ये रिप्रेजेंटेटिव होते हैं ये जब एक साथ मिलते हैं और डिसीजन बनाते हैं। अब इस बॉक्स में एक दिया हुआ है कि यूरोप और यूएसए की यदि हम बात करते हैं तो वहाँ पर जो लेडीज़ हैं और जो पुअर पीपल हैं उन्होंने गवर्नमेंट में पार्टिसिपेशन लेने के लिए बहुत फाइट किया था, क्योंकि इनको यहाँ पर वोट देने का अधिकार नहीं था।
लेकिन इंडिया जब आज़ाद हुआ तो यहाँ पर बिना किसी भेदभाव के सभी को वोट देने का अधिकार मिला। लेकिन यूरोप और यूएसए में बहुत स्ट्रगल हुआ। वुमेन का जो ये स्ट्रगल था, ये फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय ज़्यादा स्ट्रेंथ हुआ। उस समय इन्होंने राइट टू वोट मतलब वोट देने का अधिकार मूवमेंट चलाया, उसे वुमेन सफरेज मूवमेंट का नाम दिया गया। सफरेज का मतलब होता है राइट टू वोट। जब फ़र्स्ट वर्ल्ड वॉर हुआ तो जितने भी मैन थे जो काम पर जाते थे, वे उस समय वॉर में हिस्सा ले रहे थे, तो इसलिए वुमेन को उनकी जगह पर काम करने के लिए बुलाया गया। तो बहुत सारी जो वुमेन हैं उन्होंने काम को ऑर्गेनाइज़ किया। तो इसे देखकर लोग बहुत सरप्राइज़ हुए, क्योंकि उन्होंने अप, ये अपना मन बना लिया था कि जो वुमेन है वो काम नहीं कर सकती और मैन वाले काम तो बिल्कुल भी नहीं कर सकती हैं। तो लोगों के मन में जो ये धारणा बनी हुई थी वह ख़त्म हो चुकी थी। इसलिए वहाँ पर हर वुमेन को कैपेबल देखा गया डिसीजन मेकिंग पावर में। तो जिन्होंने राइट टू वोट का मूवमेंट चलाया हुआ था, इन्होंने डिमांड की कि वुमेन को वोट डालने का अधिकार दिया जाए। तब फाइनली अमेरिकन वुमेन को राइट टू वोट 1920 में यह अधिकार मिला था और सेम टर्म्स पर यूके में भी 1928 में यह अधिकार मिला था। ये हम याद रखेंगे कि अमेरिकन वुमेन को 1920 में वोट देने का अधिकार मिला और सेम टर्म्स पर ही यूके में 1928 में यह अधिकार दिया गया। कोई भी गवर्नमेंट जब तक डेमोक्रेटिक नहीं है तब तक कि यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी सभी को अलाउ नहीं होती है। मतलब यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी का मतलब होता है कि सभी को वोट डालने का अधिकार नहीं है, तो वह कंट्री डेमोक्रेटिक नहीं है। भारत में ने पहले कुछ की थे जो जैसे गांधी जी ने डिमांड किया कि सभी एडल्ट को वोट देने का अधिकार होना चाहिए। इसी वजह से राइट टू वोट को यूनिवर्सल एडल्ट फ्रेंचाइजी कहा जाने लगा। गांधी जी ने एक जनरल लिखा था, यंग इंडिया 1931।
इसमें गांधी जी ने कहा था कि ऑनेस्टली वर्क कर रहे उनको वोट डालने का अधिकार क्यों नहीं है? जो लोग ऑनेस्टली अपना वर्क कर रहे हैं तो सभी को वोट डालने का अधिकार होना चाहिए। मतलब इनको वोट डाल, इनको भी वोट डालने का अधिकार होना चाहिए। तो गांधी जी का कहने का ये मतलब था कि सभी एडल्ट्स को वोट डालने का अधिकार होना चाहिए। तो इस चैप्टर में हमने गवर्नमेंट के बारे में पढ़ा कि गवर्नमेंट कैसे काम करती है, कितने टाइप्स की होती है, किस तरह लॉज बनाती है और किस तरह लोग उसका फ़ायदा उठाते हैं। Thank you.